दोस्तों आज की इस वीडियो में तीन से चार एयर ड्रॉप हैं जिनके ऊपर मैं बात करने वाला हूं। इनमें से दो से तीन तो ऐसे हैं जो कि एक बहुत बड़ा एयर ड्रॉप कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर कुछ रिस्की कॉइन्स हैं जिनके अंदर मैं प्ले करने वाला हूँ बिल्कुल छोटे अमाउंट से, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। वीडियो आपको पूरी देखनी है ताकि जो अपकमिंग एयर ड्रॉप्स हैं ये भी आप ले सकें और साथ ही साथ ये जो कॉइन्स हैं जिनके ऊपर मैं बात करने वाला हूं, अगर आपको यहाँ पे समझ में आता है तो आप यहाँ पर छोटा मोटा रिस्क लेके आने वाले टाइम में अच्छा खासा प्रॉफिट भी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले और सबसे बड़े एयर ड्रॉप की हम बात कर लेते हैं जिसका नाम है Metamask. अब इनके ऊपर यहाँ पर पिछले एक साल से रूमर्स चल रहे हैं कि भाई इनका जो टोकन है बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है, बस अभी इनका टोकन आ गया, बस अभी एयर ड्रॉप हो गया। इस टाइप के जो रूमर्स हैं पिछले एक साल से चल रहे हैं, लेकिन अभी तक इनका टोकन लॉन्च नहीं हुआ। और अभी इन्होंने एक और नया फीचर जो है यहाँ पर ऐड कर दिया है और वो है ब्रिजिंग का फीचर। आप यहाँ पर अपने टोकन्स को एक जगह से दूसरी जगह ब्रिज कर सकते हैं Metamask को यूज़ करते हुए। तो अब ये चीज़ें जब सामने आ रही हैं तो आप थोड़ा सा इमेजिन कर लें कि एक ऐसा वॉलेट है जहां पर आप जो है अपने फंड्स को स्टोर कर सकते हैं, उस वॉलेट के अंदर आप जो है स्वैप भी कर सकते हैं और अब जो है आप यहां पर एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क के ऊपर फंड्स को भी भेज सकते हैं। तो ये जो है एक टाइप का ऑल इन वन हो गया। अब इतने सारे फीचर्स यहाँ पर हैं और मार्केट में यहाँ पर कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है, तो बहुत जल्दी इनका जो एयर ड्रॉप है वो भी अनाउंस हो सकता है। लेकिन आपको इस एयर ड्रॉप के लिए कैसे एलिजिबल होना है तो बहुत ही सिंपल है। इनके जो भी फीचर्स हैं, स्वैपिंग फीचर है, इथेरियम के मेननेट के ऊपर आपको यहाँ पर कुछ स्वैप करके रखना है। और अब ये जो नया फीचर यहाँ पर लॉन्च हुआ है ब्रिजिंग का, तो यहाँ पर भी आपको ब्रिज करना है। अभी के लिए यहाँ पर फोर नेटवर्क्स अवेलेबल हैं जिनमें आप जो है ब्रिजिंग कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इथीरियम पे कुछ फंड्स को भेजें और फिर इथीरियम से दोबारा किसी दूसरे नेटवर्क के ऊपर फंड्स को भेजें। वीकली बेसिस के ऊपर आपको इस फीचर को यूज़ करना है। अभी हम बेयर मार्केट में हैं, ठीक है, तो यहाँ पर ट्रैफिक कोई ज़्यादा नहीं होती, बीच में आपको ये जो जी डब्ल्यू ई आई की वैल्यू है बहुत ही कम मिलेगी। इसकी जो वैल्यू है टेन से भी नीचे चली जाती है, मतलब कि एक डॉलर के अंदर अंदर आप जो है Metamask का ये जो फीचर है ब्रिजिंग वाला, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये जो स्वैपिंग फीचर है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा प्रोजेक्ट नंबर वन जो कि एक बहुत बड़ा एयर ड्रॉप आने वाले टाइम में कर सकते हैं। मुझे पता है कि भाई आप सारे जो है सुन सुन के थक गए हैं, इनका टोकन तो लॉन्च हो रहा नहीं है, लेकिन हमें अपनी तरफ से सारी की सारी जो प्रिपरेशन है वो करके रखनी है, क्योंकि जब भी इनका टोकन लॉन्च होगा तो डेफिनेटली जिनको भी ये एयर ड्रॉप मिलेगा बहुत बड़ा ये एयर ड्रॉप होगा। एक और रीज़न जो कि मुझे ये श्योर करवाती है कि इनका टोकन जो है आने वाले टाइम में आएगा और यहाँ पर एयर ड्रॉप होगा, तो उसके पीछे का रीज़न है कंपटीशन। आजकल आप देख सकते हैं कि कितने सारे वॉलेट्स जो है आ रहे हैं और वो जो है अपना टोकन भी अनाउंस कर रहे हैं। तो अगर इनका टोकन नहीं होगा, कोई इनका डाओ सिस्टम नहीं होगा, तो डेफिनेटली ये पीछे रह जाएंगे। तो ये जो है टाइम की नेसेसिटी है, आज नहीं तो कल इनको अपना टोकन लेकर आना है, बस आपको जो है उसके लिए प्रिपेयर रहना है।
चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं प्रोजेक्ट नंबर 2 की। इसके ऊपर मैं पहले से भी बात कर चुका हूँ, वीडियो में भी मैंने आपके साथ ये शेयर किया था, ट्विटर के ऊपर भी मैंने आपके साथ ये शेयर किया था। लेकिन उस टाइम चक्कर कुछ ऐसा था कि पहले आपको जो है अपना वॉलेट वाइट लिस्ट करवाना पड़ता था, उसके बाद आके आप जो है इनका डेक्स यूज़ कर पाते। मतलब ये वॉलेट्स को वाइट लिस्ट करने के बाद उनको अलो कर रहे थे कि वो जो है इनके डेक्स को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अब ये झंझट यहाँ पर ख़त्म हो गई है। ये जो प्रोजेक्ट है इसके पीछे अच्छे खासे बैकर्स हैं, तो इनका भी अच्छा खासा एयर ड्रॉप हो सकता है। आप यहाँ पर आएँ, इनका जो डेक्स है उसको वीकली बेसिस के ऊपर यूज़ करें। जो इनिशियल क्राइटेरिया होती है कि भाई थाउजेंड डॉलर से ज़्यादा की वॉल्यूम जनरेट करनी है, 10 से 20 ट्रांजैक्शंस करनी है, वो आपको पहले एक महीने में कर लेना है। अभी के लिए ये जो प्रोजेक्ट है दो नेटवर्क के ऊपर है, एक तो इथेरियम का मेन नेट और दूसरा है पॉलीगॉन। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले आपको इथेरियम का मेन नेट यूज़ करना है, क्योंकि अभी कोई इतनी ज़्यादा फीस नहीं लग रही। और इन लोगों ने कुछ टास्क रखे हुए हैं जो कि अगर आप इथेरियम के मेन नेट के ऊपर करेंगे तो यहाँ पर आपको एन एफ टीज़ मिलेंगी और यही एन एफ टीज़ आपको एयर ड्रॉप के लिए भी एलिजिबल करवा सकती हैं, जैसे कि हैश फ्लो में हुआ था। तो इसके ऊपर ज़्यादा बात करने के लिए और कुछ है नहीं, सिंपल सा डेक्स है, आपको आके यहाँ पे यूज़ करना है। एक थ्रेड है ओलंपियो की, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि यहाँ पर आपको सारे के सारे जो वेबसाइट्स हैं वो पता चल जाएंगे। अभी के लिए आप यहाँ पर 3 एन एफ टीज़ को क्लेम कर सकते हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे टास्क हैं। पहला क्वेस्ट क्या है कि भाई आप जो है यहाँ पर एक स्वैप करें। जैसे ही आप एक स्वैप करेंगे इथेरियम के मेननेट के ऊपर तो आप एक एन एफ टी के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। दूसरा टास्क भी बिल्कुल सिंपल है, स्वैप 2 टोकन्स फॉर 1। तो ये जो फीचर है ये ओडॉक्स के ऊपर भी है। ओडॉक्स जो डेक्स मैं आपके लिए लेकर आया था उसको भी आपको यूज़ करना है, उनका भी अभी तक टोकन नहीं आया, लेकिन ये वही फीचर है, वहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। अब इस फीचर में होता क्या है, बहुत ही सिंपल है। आप क्या करते हैं कि दो टोकन्स को किसी एक टोकन में जो है ट्रेड करते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, जैसे आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर डब्ल्यू इथेरियम जो है सिलेक्टेड है और यहाँ पर एक ऑप्शन है प्लस का, तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप दूसरा टोकन जो है चूज़ कर सकते हैं। सिलेक्ट टू टोकन ऑप्शन आपके पास यहाँ पर अवेलेबल है। तो जैसे आप सिलेक्ट टू टोकन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखें दो टोकन्स यहाँ पर आ चुके हैं। अब आप इसको जो है कन्वर्ट किस में करना चाहते हैं तो वो आपको यहाँ से चूज़ करना पड़ेगा। ऊपर के जो दो टोकन्स हैं उनमें जो है आप अपनी वैल्यू पुट करें, जितने टोकन्स आपके पास हैं जिनको आप कन्वर्ट करना चाहते हैं इस टोकन में। टोकन आप अपनी मर्जी से चूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। ये मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बताया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो ये था दूसरा टास्क जो कि बिल्कुल ही सिंपल था। और तीसरा टास्क क्या है कि भाई मिनिमम 10 स्वैप जो है आप यहाँ पर कर लें। तो इथेरियम की जी डब्ल्यू ई आई के ऊपर आपको नज़र रखनी है, जब इसकी वैल्यू 15 से नीचे हो, 10 से नीचे हो, तो यहाँ पर आप 10 ट्रांजैक्शन पहले से ही कर लें। और साथ ही साथ ये जो एन एफ टीज़ हैं इनको भी क्लेम कर लें। इनकी जो वेबसाइट है जहां से आप इन एन एफ टीज़ को क्लेम कर सकते हैं, तो इसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर आके आप जो है इन एन एफ टीज़ को क्लेम कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखें सारे के सारे उन्होंने बता के रखे हैं कि भाई कौन सी एन एफ टी कौन से टास्क के ऊपर है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे दो प्रोजेक्ट जो कि आने वाले टाइम में बहुत बड़ा एयर ड्रॉप कर सकते हैं, आपको इनको मिस नहीं करना। अब हम बात कर लेते हैं थर्ड प्रोजेक्ट की। तो ये जो प्रोजेक्ट है एप्टोस इकोसिस्टम का प्रोजेक्ट है, एक टाइप का ये डेक्स है जिसको आप एप्टोस के नेटवर्क के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। अब इनका जो एयर ड्रॉप है वो यहाँ पर 100% कन्फर्म है, लेकिन जब आप यहाँ पर ट्रेड करें, कोई भी नई चीज़ जब मैं आपके लिए लेकर आता हूँ, कोई नया प्लेटफॉर्म होता है तो आपको कुछ चीज़ों का ख्याल करना होता है। यहाँ पर कभी-कभार जो स्लिपेज है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इस चीज़ का आपको ख्याल करना है कि भाई जब आप ट्रेड करने लगें तो चेक कर लें कि आपको बदले में कितने टोकन्स मिल रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये थे हमारे तीन प्रोजेक्ट जिनके एयर ड्रॉप आने वाले टाइम में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इनके लिए प्रिपेयर हो सकते हैं। अब हम बात कर लेंगे कुछ कॉइन्स की। अब ये जो कॉइन्स हैं इनमें से एक कॉइन ऐसा है जिसके ऊपर मैं पहले से ही बात कर चुका हूँ। जी हाँ, स्टार गेट की मैं बात कर रहा हूँ। लेयर ज़ीरो की जब मैंने वीडियो बनाई थी तो वहाँ पर छोटा मोटा अमाउंट यहाँ से मैंने बाय किया था स्टेकिंग के ऊपर लगाने के लिए, ताकि मैं यहाँ पर वोट कर सकूँ और लेयर ज़ीरो का जब एयर ड्रॉप आए तो हो सकता है कि मुझे इस वोटिंग के बदले यहाँ पर कुछ एयर ड्रॉप मिल जाए। लेकिन रिसेंटली जब ये क्रैश आया तो छोटे अमाउंट से मैंने इसको दोबारा बाय किया है। उसका रीज़न क्या है कि यहाँ पर रूमर्स चल रही हैं कि ये जो स्टार गेट टोकन है, एस टी जी इसका टिकर सिंबल है, तो यहाँ पर रूमर्स चल रही हैं कि भाई जो इसको होल्ड करेगा, जो इसको स्टेकिंग के ऊपर लगाएगा, तो हो सकता है कि लेयर ज़ीरो का जब एयर ड्रॉप हो तो इसके स्टेक करने के ऊपर भी आपको यहाँ पर कुछ कॉइन्स मिल जाएं। तो ये जो है अभी के लिए रूमर्स हैं, सारी की सारी स्पेकुलेशन है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे रूमर्स चल रहे हैं, काफ़ी सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि लेयर ज़ीरो के ऊपर बिल्ड कर रहे हैं। तो ये जो है उनका नंबर वन प्लेटफॉर्म है, पहला प्लेटफॉर्म है जो कि लेयर ज़ीरो के ऊपर लाइव है, मतलब कि फंक्शनली लाइव है। वैसे तो बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो कि लेयर ज़ीरो के ऊपर हैं, लेकिन यहाँ पर सारे के सारे जो फंक्शंस हैं वो इनेबल हैं। मतलब कि यहाँ पर अगर आप लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं तो जब आप लिक्विडिटी को रिमूव करते हैं तो ये आपसे पूछता है कि भाई कौन से नेटवर्क के ऊपर आपको टोकन्स चाहिए। तो इनकी जो लिक्विडिटी है वो सेम है, सारे के सारे जो नेटवर्क्स हैं उनको इन्होंने अच्छे तरीके से इंटरऑपरेटेबल बना दिया है। फ्यूचर में इसका अच्छा खासा यूज़ केस भी हो सकता है, तो इसलिए रिसेंटली भी मैंने इसको थोड़ा बाय किया है। अभी मैं इसको थोड़ा मज़ीद बाय करूँगा अगर इसकी प्राइस में थोड़ी बहुत मज़ीद करेक्शन आती है, मे बी थ्री सेंट के अराउंड अगर ये मुझे मिलेगा तो छोटा मोटा अमाउंट से मैं मज़ीद इसको बाय करके स्टेक के ऊपर लगा दूंगा, ताकि इन केस फ्यूचर में अगर कोई ऐसा एयर ड्रॉप होता है जो कि इसके होल्ड करने पे, इसके स्टेक करने पे एयर ड्रॉप करता है, तो मुझे वहाँ से एयर ड्रॉप भी मिल सके। और साथ ही साथ जो कॉइन है उसके फंडामेंटल भी अच्छे दिखाई दे रहे हैं, तो छोटे मोटे अमाउंट से यहाँ पर मैं प्ले करने वाला हूँ। तो ये था हमारा पहला कॉइन, ठीक है। अब मैं आपके साथ दो और कॉइन शेयर करने जा रहा हूँ जो कि एक्सट्रीमली रिस्की हैं। अब ये जो मैं कह रहा हूँ कि एक्सट्रीमली रिस्की हैं, आगे के जो दो कॉइन जिनमें मैं छोटी छोटी पोजीशंस लेने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा रिस्की हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, बहुत ही सिंपल है भाई, उनकी जो मार्केट कैप है बहुत ही ज़्यादा कम है, वॉल्यूम जो है बहुत ही ज़्यादा कम है। लेकिन मेरा उन दो कॉइन्स को छोटा छोटा करके पिक करने के पीछे रीज़न क्या है कि यहाँ पर अपॉर्चुनिटी भी बहुत बड़ी है। मतलब कि रिस्क तो बहुत बड़ा है, मतलब कि कम्प्लीटली ज़ीरो हो सकता है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है।
तो पहला कॉइन जिसको मैं छोटा मोटा करके अक्यूमुलेट करने वाला हूँ उसका नाम है रेडियंट। ये जो प्रोजेक्ट है ये भी लेयर ज़ीरो के ऊपर है और लेयर ज़ीरो का जो एयर ड्रॉप है मैं उसको मिस नहीं करना चाहता, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जैसे ऑप्टिमिज्म, आर्बिट्रम, जेड के सिंक, Metamask इनके एयर ड्रॉप बड़े हैं, तो इसी तरीके से लेयर ज़ीरो का भी बहुत बड़ा एयर ड्रॉप होगा। तो इनके ऊपर जो प्रोडक्ट्स हैं उनको मैं यूज़ कर रहा हूँ। स्टार गेट्स की अगर मैं बात करूँ तो मैं इसको भी यूज़ कर रहा हूँ, इसी तरीके से ये जो रेडिएंट है इसको भी मैं यूज़ कर रहा हूँ। और ये जो टोकन्स हैं, जैसे कि इसका टोकन है तो इसको मैंने स्टेक के ऊपर लगाया हुआ है, यहाँ पर वोटिंग मैं कर रहा हूँ। बिल्कुल इसी तरीके से ये जो रेडिएंट है छोटे से अमाउंट से इसको बाय करके स्टेकिंग के ऊपर लगा रहा हूँ। बेसिकली यहाँ पर लॉक का फ्यूचर है, मतलब कि उन टोकन्स को मैं लॉक कर दूंगा। तो एक टाइप से ये जो प्रोजेक्ट है यहाँ पर मेरी लिक्विडिटी ऐड होगी। अगर फ्यूचर में ये जो टोकन है अच्छा खासा बूम कर जाता है या बहुत बड़ा कोई इसमें पंप आ जाता है तो मैं अपने टोकन्स को सेल भी कर सकता हूँ। टोकन की जो हालत है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसकी जो मार्केट कैप है वन मिलियन से भी कम है और जो वॉल्यूम है वो भी वन मिलियन से कम है। चार्ट जो है यहाँ पर सारी की सारी जो कहानी है उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रहा है। इसको अभी आए हुए कोई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, लेकिन जब ये आया तो मार्केट भी नीचे आ रही है और ये तो बहुत ही बुरे तरीके से नीचे गिरा है। ट्वेंटी सेंट से ये जो है वन सेंट तक आ गया और उसके बाद ये वन सेंट से तकरीबन सेवन एट सेंट तक चला गया और अभी जो है इसमें दोबारा करेक्शन आ रही है, मार्केट भी नीचे है तो ये भी नीचे आ रहा है। तो दस बीस तीस डॉलर से जो है मैं इसको बाय करके स्टेकिंग के ऊपर लगा रहा हूँ। आपका जो पोर्टफोलियो है उसका जो ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट है अगर आप वो लगाना चाहते हैं तो वो आप इसमें लगा सकते हैं। एक और चीज़ जो कि मुझे आपके साथ शेयर करनी है, इन केस दस डॉलर या बीस डॉलर से आप इसको बाय करके लॉक कर देते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको sixty two percent A P Y के हिसाब से रिवॉर्ड मिलेगा। ये जो प्लेटफॉर्म है इसकी जो अर्निंग है वो भी आपके साथ ये शेयर करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटा मोटा करके मुझे जो है रिवॉर्ड ये दे रहे हैं। ट्वेंटी फाइव डॉलर के अराउंड मैंने इसको बाय करके स्टेकिंग के ऊपर लगा के रखा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तकरीबन इलेवन सेंट जो है मेरा डेली रेवेन्यू है। ठीक है दोस्तों, तो इससे रिलेटेड सारी चीज़ें क्लियर होंगी। एक और कॉइन है जो कि लेयर ज़ीरो इकोसिस्टम का पार्ट है, जो कि मैं छोटे अमाउंट से यहाँ पर बाय कर रहा हूँ। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे मैंने इसके बारे में आपको एक्सप्लेन किया है, सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर भी सेम है। मैं बात कर रहा हूँ एंजल प्रोटोकॉल की और इनके टोकन की। यहाँ पर भी वही चीज़ें हैं कि टोकन को छोटे से अमाउंट से आप बाय करके यहाँ पर जो है स्टेकिंग के ऊपर लगा सकते हैं, वोटिंग कर सकते हैं। प्रोजेक्ट जो है लेयर ज़ीरो के ऊपर है। ये सब करने के पीछे मेरा एक ही रीज़न है कि लेयर ज़ीरो का जो एयर ड्रॉप है वो मुझे मिस नहीं करना। तो ये जो टोकन है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी जो वैल्यू है तकरीबन तीन सेंट के अराउंड इसकी वैल्यू चल रही है। मार्केट कैप आप देखें हाफ मिलियन से भी कम है। वही चीज़ यहाँ पर वॉल्यूम में है, वॉल्यूम भी हाफ मिलियन से कम है। एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली रिस्की कॉइन। लेकिन अगर दस बारह डॉलर से आप इसको बाय करके स्टेकिंग के ऊपर लगा देते हैं, यहाँ पर जो है वोट करते हैं, तो पोटेंशियली ये चीज़ हमें एयर ड्रॉप में हेल्प कर सकती है, लेयर ज़ीरो के एयर ड्रॉप में हेल्प कर सकती है। ठीक है दोस्तों, तो ये तीन कॉइन्स थे जिनको मैंने छोटे छोटे अमाउंट से पिक किया है। ये जो एंजल प्रोटोकॉल है इसको तकरीबन दस बारह डॉलर से मैं बाय कर रहा हूँ। इसी तरीके से ये जो रेडिएंट है पच्चीस छब्बीस डॉलर से, और ये जो स्टार गेट है तकरीबन सेवेंटी एटी डॉलर के अराउंड यहाँ पर मैंने इन्वेस्ट किया है। अब यहाँ पर ये जो रेडिएंट है और ये जो एंजल प्रोटोकॉल है, इनका जो प्रोडक्ट है वो तो बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन क्या है कि ये ऐसे टाइम पे लॉन्च हुए हैं, मार्केट की सेंटीमेंट जो है बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, इनका जो मार्केट कैप है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, क्योंकि इनका जो अभी सरबराह है वो तो मार्केट में आया ही नहीं है, लेयर ज़ीरो का अपना टोकन तो मार्केट में आया ही नहीं है, तो ज़्यादा कोई अवेयरनेस इन चीज़ों के बारे में है नहीं। लेकिन अगर यहाँ पर लेयर ज़ीरो की हाइप बनती है तो ये टोकन भी अच्छा खासा रिटर्न दे सकते हैं। ये जो दस बारह डॉलर हैं बहुत अच्छा रिटर्न यहाँ पर दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अब आप बताएं वीडियो आपको कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो मेहरबानी करके वीडियो को लाइक करें। बहुत सारा मैं आपके लिए एफर्ट कर रहा हूँ, काइंडली थोड़ा सा सपोर्ट दिखाएं, आपके लिए मैं कंटेंट लेके आता रहूँगा, बस आपका सपोर्ट चाहिए। आज के लिए इतना ही, आपसे मैं फिर मिलूंगा एक और वीडियो में एक और ज़बरदस्त टॉपिक के साथ।